हाय सबको स्वागत है TheNutrigurl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं आपसे बात करूंगी हमारे iPhone 12 के बारे में। ये जो हमारा वीडियो है ये स्पेशली है एप्पल फैंस के लिए, जिन लोगों को आईफोन ही खरीदना होता है। सबसे पहले तो हमारा iPhone 14 सीरीज जो है अभी कुछ ही दिनों में लॉन्च होने वाली है और यहाँ पे आता है बड़ा सवाल कि आपको इस फोन के लिए जाना चाहिए या नहीं। मतलब इस फोन से रिलेटेड एक्चुअल में बहुत सारे लोगों के कई सारे क्वेश्चन होते हैं कि इस डिवाइस का बैटरी बैकअप कैसा है, इस डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस कैसी मिलती है, कैमरा कैसा है। और मैं आपको बताऊं सारी चीजें मैं आपको बताऊंगी। अभी जो रिसेंट अपडेट आया था मैंने वो कर लिया है, उसके बाद डिवाइस को टेस्ट भी कर लिया है और आपको बताती हूँ मैं कि डिवाइस एक्चुअल में मुझे ये कैसा लगा। सबसे पहले तो ये जो हमारा डिवाइस है ये हमारा 2 साल पुराना डिवाइस है और जब मैं ये स्टार्टिंग में आया था तो मैंने इसको लगभग 3 महीने के आसपास यूज किया था और उसके बाद अभी जो इसमें रिसेंट अपडेट आया है उसके बाद भी मैंने इसको अच्छे से टेस्ट कर लिया है। 2-3 दिनों से मैं इसको यूज कर रही हूँ और मैं आपको बताऊँ मुझे जो सबसे इंप्रेसिव चीज लगी वो ये है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी कैपेसिटी हमारी अभी भी डिवाइस की 100% आ रही है। और बैटरी बैकअप की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर जहाँ पे आप लोगों का काफी बड़ा क्वेश्चन आता है कि क्या हमें इसके अंदर एक दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा या नहीं, तो बिल्कुल आपको नॉर्मल यूजेज में तो एक दिन का बैटरी बैकअप यहाँ पे आराम से मिल जाता है। मतलब वैसे देखा जाए तो एप्पल जो होता है हमारे पास अपने डिवाइसेस के अंदर ज्यादा बड़ी बैटरी नहीं देता, छोटी बैटरी आपको मिलती है। और ये जो हमारा डिवाइस है तो कॉम्पैक्ट साइज में आता है, लेकिन ये तब भी मैंने जितनी बार भी इस फोन को यूज किया है एक दिन तो मेरा ये आराम से निकाल ही देता है। तो नॉर्मल यूजेज में 1 डे का बैटरी बैकअप आपको यहाँ पे मिल जाता है। हालांकि चार्जिंग हमारे डिवाइस की स्लो है, यहाँ पे बॉक्स के अंदर आपको कोई चार्जर भी नहीं मिलता, आपको अलग से खरीदना पड़ेगा और चार्जिंग में काफी टाइम लगता है। मेरी तो बिल्कुल रिक्वेस्ट है ये एप्पल वालों से कि प्लीज चार्जर आप यहाँ पे फास्ट चार्जिंग इंक्लूड करो, बंदा अलग से भी खरीद रहा हो तो फास्ट चार्जर तो मिलना ही चाहिए यार, आज की डेट में तो बहुत ही जरूरी चीज है। तो उस हिसाब से यहाँ पे चार्जिंग आपको स्लो लगेगी। वैसे डिवाइस के अंदर वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट है, लेकिन कोई फायदा नहीं, मैं तो खुद नहीं यूज करती। जब नॉर्मल वायर चार्जर में ही यहाँ पे इतना स्लो है, वायरलेस लगा के तो बैठे ही रह जाओगे, फोन को यूज ही नहीं कर पाओगे, तो उसका कोई फायदा नहीं है। अब इसके अलावा जैसे कि डिवाइस के अंदर हमारे पास ये जो अपडेट आया ना, इसके बाद मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे डिवाइस का जो कैमरा है उसके अंदर मुझे काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिली और मुझे अब जो इसका कैमरा है ना एकदम इंप्रेसिव लगा। मतलब यहाँ पे इस डिवाइस को एक्चुअल में मैं कंपेयर कर रही हूँ, अभी जो मैं पिक्सल आया था ना पिक्सल 6 से, उसके साथ मैंने इसको कंपेयर किया है। जल्द आपको उसका वीडियो भी मिल जाएगा डिटेल में। और मैं आपको बताऊं ये डिवाइस हमारा टक्कर दे पा रहा है आराम से पिक्सल को भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइट पिक से हमें पता चल जाता है कि डिवाइस एक्चुअल में कैसा परफॉर्म कर रहा है। और टोटल डार्क की पिक है ये हमारी, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि आपको पिक क्वालिटी कितनी अच्छी मिल जाती है, मतलब फ्लैगशिप लेवल की आपको यहाँ पे पिक्स मिल रही है और ये फ्लैश के बिना है, टोटल डार्क वाला एनवायरनमेंट है। और अगर मैं लो लाइट की बात करूं, जहां से हमारी स्ट्रीट लाइट चल रही होती है, वहां पे आप देख सकते हैं कि आपको कलर्स कितने अच्छे मिल रहे हैं, आपको डिटेलिंग कितनी अच्छी मिल रही है, मतलब आपको फ्लैगशिप लेवल की यहाँ पे परफॉर्मेंस मिल रही है। तो कैमरा मुझे एक्चुअल में अब जो इंप्रूव किया गया है वो काफी बढ़िया लगा। और अगर मैं बात करूं डे टाइम की पिक्स की, तो वहां पे भी आप देख सकते हो कि अभी जो इंप्रूवमेंट करी गई है उसकी वजह से आपको यहाँ पे बढ़िया कंट्रास्ट, बढ़िया नेचुरल कलर्स मिल जाते हैं, जिसके अंदर डिटेलिंग आपको अच्छी मिल रही है, डायनामिक रेंज अच्छी मिल रही है। अल्ट्रा वाइड में भी आपको डिटेलिंग के साथ अच्छे कलर्स के साथ डायनामिक रेंज अच्छी मिल जाती है, मतलब क्लाउड्स को भी आप देख सकते हो कि आराम से कैप्चर कर पा रहा है। बुके मोड के अंदर भी यहाँ पे एज डिटेक्शन हमें अच्छा वाला देखने को मिल रहा है और उसमें भी आप देख सकते हो बैकग्राउंड में कितने प्यारे से इसने क्लाउड्स को कैप्चर किया है, बैकग्राउंड डिटेलिंग भी अच्छी आ रही है। इसके साथ अब वीडियोग्राफी की बात करूँ तो वैसे ही एप्पल को एक्चुअल में कम्पीट करना बहुत ही मुश्किल है। और यहाँ पे मैं बताऊँ, कई सारे लोगों को क्वेश्चन आते हैं कि हमें व्लॉगिंग करनी है तो उसके लिए हमारे लिए कौन सा फोन बेस्ट रहेगा, तो एप्पल के अंदर आपको एक्चुअल में क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है। आप देख सकते हैं आप 4K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं यहाँ पे 30 FPS पे भी, 60 FPS पे भी, जिसमें स्टेबलाइजेशन भी आपको अच्छा मिलता है, कलर रिप्रोडक्शन भी आपको नेचुरल के साइड पे मिल जाता है, जिसके अंदर आपको एक्सपोजर को भी मेंटेन कर पा रहा है, डायनामिक रेंज भी हमारी अच्छी आ रही है, फोकसिंग भी हमारी फास्ट है। तो एक्चुअल में वीडियोग्राफी के लिए तो एप्पल हमारा बेस्ट होता ही है। तो जिन लोगों को ऐसे व्लॉगिंग के लिए चाहिए ना फोन, वो एप्पल के फोन को कंसीडर कर सकते हैं। इसके साथ आगे अगर मैं बात करूँ सेल्फी कैमरा के बारे में, तो यहाँ पे भी काफी इंप्रूवमेंट है। ऐसे बहुत तगड़ी वाली नहीं है जैसे बैक कैमरा में हुई, लेकिन पहले से तो इंप्रूवमेंट यहाँ पे मेरे को देखने को मिली है। आप देख सकते हैं सेल्फी कैमरा की जो मैंने पिक्स ली है, आप नॉर्मल में, वाइड एंगल में, पोर्ट्रेट मोड में भी वाइड एंगल में सेल्फीज क्लिक कर सकते हैं, जिसमें आपको नेचुरल कलर्स मिल जाते हैं। उसके साथ आप ब्लरिंग आपको कुछ मोड्स भी मिल जाते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिटेलिंग अच्छी मिल रही है, स्किन टोन को अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है, एज डिटेक्शन हमारा अच्छा आ रहा है, मतलब पिक्स अपीलिंग लग रही है। हालांकि एक छोटी सी गड़बड़ ये भी है, जो हमारा हाईलाइटेड वाला एरिया होगा अगर आपके बैक साइड में, तो हाईलाइटेड वाले एरिया को थोड़ा सा ब्लोन कर देता है, बाकी एरिया को ठीक कैप्चर कर पा रहा है। वीडियोग्राफी में भी ये चीज हुई थी कि आप काफी स्टेबल वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाता है अच्छी वीडियो क्वालिटी के साथ, स्किन टोन भी अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है, कलर्स भी ठीक आ रहे हैं, लेकिन वही अगर हाइज हैं पीछे थोड़े ज्यादा तो वो थोड़ा सा ब्लोन कर देगा, लेकिन बाकी डिटेलिंग को अच्छे से कैप्चर कर पाता है। इसके साथ डिवाइस की परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे है हमारे पास A14 Bionic chipset. आपको यहाँ काफी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। मतलब अगर आप यहाँ पे गेमिंग वेमिंग भी करते हैं, जैसे कि मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी खेली तो उसके अंदर आपको हाईएस्ट सेटिंग्स आराम से मिल जाती हैं, जिसके अंदर गेमिंग में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। परफॉर्मेंस डिवाइस के अंदर आप आराम से सारे काम कर सकते हैं, परफॉर्मेंस ठीक मिल जाती है।
इसके साथ वैसे अगर हैवी टास्क आप करते हैं या हैवी गेमिंग आप करते हैं तो उसके अंदर थोड़ा डिवाइस हमारा वार्म हो जाता है, वो एक अलग बात है, लेकिन उसके अलावा आपके सारे काम इस डिवाइस के अंदर आराम से इजीली हो जाएंगे। ऑप्टिमाइजेशन हमारे डिवाइस की काफी अच्छी निकल के आती है। और साथ ही एंटूटू टेस्ट भी जो मैंने रन किया डिवाइस का, उसमें भी साढ़े सात लाख तक हमारा यहाँ पे स्कोर आ गया, तो परफॉर्मेंस हमें ठीक मिल जाती है। अब यहाँ पे कई लोगों को क्वेश्चन आता है कि आपको डिवाइस के डिस्प्ले में सिर्फ सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है तो वो इतना स्मूथ नहीं लगता होगा, लेकिन मैं आपको बताऊं एक्चुअल में आप इसको यूज करोगे ना, एप्पल की ऑप्टिमाइजेशन इतनी अच्छी है कि आपको यहाँ पे स्मूथ लगेगा डिस्प्ले, स्क्रॉलिंग करनी हो फास्ट फास्ट या कार रेसिंग वाली गेम खेलनी हो। और उसके साथ डिवाइस का जो डिस्प्ले है ओलेड पैनल में है हमारा, जिसमें आपको नॉच तो मिल जाती है, जिसका कि मुझे डर है कि आगे भी मिलने वाली है, लेकिन आपको डिवाइस के डिस्प्ले के अंदर ब्राइटनेस काफी अच्छी मिलती है। सनलाइट में यूज करने में आपको यहाँ पे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। डिवाइस के डिस्प्ले में आपको कंटेंट देखने के लिए भी काफी अच्छी ब्राइटनेस, कलर्स मिल जाते हैं, वाइब्रेंट लगेगा डिस्प्ले, तो आप कंटेंट को भी काफी अच्छे से इंजॉय करोगे। उसके साथ डिवाइस के अंदर हम ऑडियो की बात करें तो आपको यहाँ पे डुअल स्टीरियो स्पीकर्स मिल जाते हैं, जिसका ऑडियो आउटपुट भी हमारे यहाँ पे काफी अच्छे वाला निकल के आ रहा है। तो कंटेंट एंजॉय करने के लिए आपको डिस्प्ले भी अच्छा मिल रहा है और ऑडियो भी अच्छा मिल रहा है। इसके साथ आगे अगर मैं बात करूं डिवाइस के बिल्ड एंड डिजाइन के बारे में, तो ये है हमारा एक कॉम्पैक्ट साइज का डिवाइस और बहुत लोगों को चाहिए होते हैं, लेकिन ऑप्शंस आपके पास काफी कम आती है। अब यहाँ पे कॉम्पैक्ट साइज है डिवाइस का, जिसको कि आप एक हाथ से इजीली होल्ड करके यूज कर सकते हो। और अच्छी चीज ये है कि आपको यहाँ पे एप्पल की बढ़िया बिल्ड क्वालिटी मिल रही है। मतलब यहाँ पे है हमारे पास ग्लास बॉडी, एल्यूमिनियम की फ्रेमिंग, जिसमें व्हाइट कलर में मेरे पास डिवाइस देखने में भी बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। इन हैंड भी आपको बहुत ही सॉलिड, बहुत ही फील और बहुत ही बढ़िया फिनिश आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। मतलब प्रीमियम डिवाइस लगता है दूर से देखने में ही। इसके साथ डिवाइस के अंदर आपको I P sixty eight dust and water resistant rating भी मिल जाती है, तो पानी में भी अगर डिवाइस को यूज करते हो तो खराब नहीं होता। उसके साथ डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे फाइव जी सपोर्ट मिलता है, वो भी ऑलमोस्ट सारे बैंड्स में ही आपको मिल जाता है। उसके साथ डिवाइस के अंदर आपको सिक्योरिटी पैचेस भी टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं, अपडेट्स भी टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं। मतलब जो आपका अभी जो नया डिवाइस आएगा उसमें जो अपडेट आएगा वही सेम अपडेट आपको यहाँ पे भी मिल जाता है। और उसके साथ प्राइवेसी की बात करूँ तो मतलब एक्चुअल में जितने भी हमारे डिवाइसेस हैं उनमें से सबसे ज़्यादा सिक्योरिटी आपको जो मिलती है वो आपको एप्पल के डिवाइसेस में ही मिलती है। तो मतलब जिन लोगों को ऐसा फ़ोन चाहिए ना जिसमें वो बिना किसी टेंशन के अपना पर्सनल डाटा, अपने बैंकिंग डॉक्यूमेंट्स, अपने कोई भी कॉन्फिडेंशियल फाइल्स को रखना चाहते हैं, तो उनके लिए एप्पल का फ़ोन बेस्ट रहता है। तो गाइस ये था हमारा डिवाइस, हमारा iPhone 12, जो कि मैं आपको बताऊं तो हमारा एक काफ़ी अच्छा डिवाइस है एप्पल की तरफ से, जो कि आपको पचास हज़ार रुपये के बजट पे मिल जाता है। मतलब इस डिवाइस के अंदर आपको सारी चीज़ें बढ़िया वाली मिल रही है। अगर आप लेना चाहें तो बिल्कुल इस फोन को अभी ले सकते हैं। लेकिन मेन जो क्वेश्चन आता है कि अभी जैसे iPhone 14 आने वाला है, इस पूरी सीरीज आने वाली है, तो उस टाइम पे अभी आपको लेना चाहिए या नहीं? मेरे सबसे बेस्ट तो ये रहेगा कि आप 15 दिन रुक जाओ, सिर्फ 15 दिन ही रह गए हैं, और 15 दिन बाद जब आप वो हमारा डिवाइस लॉन्च होगा तो इसके ऊपर आपको लगभग दस हज़ार रुपये के आपको और ऑफ मिल जाएगा, मतलब इसका प्राइस कट हो जाएगा। तो अगर आपको मतलब अभी से 15 दिन बाद ये और बेटर डील में आपको मिल जाएगा, मतलब आईफोन 11 के प्राइस में आपको ये मिल जाएगा iPhone 12। तो उस टाइम पे तो ये हमारा एक बेस्ट ऑप्शन बन जाएगा जिनको भी लेना है चालीस हज़ार रुपए के प्राइस में एक बढ़िया आईफोन। तो मेरे हिसाब से 15 दिन रुकना आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा और 15 दिन बाद इसके लिए जाना चाहें तो बिल्कुल जा सकते हैं। ये हमारा काफ़ी अच्छा डिवाइस है जो कि अभी अपडेट्स के बाद और थोड़ा इंप्रूव कर दिया है एप्पल ने, तो आपको यहाँ पे मिल जाती है एक बढ़िया डील। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।